प्लम का टोनर लिया है जो की मुझे बहुत पसंद है और इसकी फ्रग्रंस भी मुझे बहुत अच्छी लगती है तो मैं याफ फैस पर लगा लिया है ड ड प करके लगा देना है थोड़ा सा सब्सक्राइब अच्शेd का से देलिया है यह न्होंक हो पूरी कोशिश की आपको लेकिन नहीं दिखा इसको भी लगा लेना है फेस पे अच्छे से और कर लेना है पूरे फेस पे ब्लेंड यह बहुत ही अच्छा लगता मुझे इसको लगा के तो फेस में जान आ जाती है हम जो मेक अप करते हैं न वहारे पोर्स में भड़ता है क्य यह इसके में इतने अच्छे से चला जाता है ना कि आपके चीक्स एकदम बन जाएंगे सिल्की सिल्की शाइनी शाइनी से यह देखिए और इसके बाद जब मैं लगा हूँ फांडेशन को पहले मैंने लिया है इसके लिए दो पंप काफी है लेकिन अभी खतम हो रहा है और य अच्छे से इसको निचोड के रखिए ताकि वह आपके मेकप जवाब करें उसको अच्छे साब यूज कर सके यह देखिए मेरा व्यूटी ब्लेंडर डेडी था और मैंने फट आफट पूरे फेस्पेक कर दिया है अपना फांडेशन ब्लेंड यह बहुत अच्छा फांड हो तभी हम लोग कंसीलर का यूज करें अधरवाइस कंसीलर को ज्यादा आखों आखों पर ना लगाए क्योंकि हमारी जो आखों का एरिया होता है हमारे फेस से दस गुना संस्टे होता है इसलिए भी आखों को थोड़ा सा बचा के रखें और इसके लिए भरपूर नेंद तो आपकी आखें वैसे ही सुंदर लगेंगी बहुत ज़्यदा पोता पाती ना करें तो मैंने यहाँ पर कर लिया है ब्लेंड क्योंकि तीज मेकप था तो मुझे थोड़ा सा हैवी लुक करना था तो मैंने इसलिए आज यह लगा लिया है और ब्लेंड भी यह हो जाता है ठीक है कभी कभी लगा सकते हैं इसके बाद मैंने लगाया है यहाँ पर कॉमपैक यह लैक मेका है इसमें SPF भी है साथ में अलग से आपको लगाने की जरूत नहीं है संस्क्रीन तो यह देखिए अच्छे से लग गया है यह मैंने इसलिए पहले आँखों पर लगाया है कि अब जब हम आई मेक अब करेंगे ना तो यह बिल्कुल भी इसमें चिपकेगा नहीं हराम से हमारा आई मेक उप एसलिए पहले लगा लो तकी मेश सेटल हो जाए अब तक अब तक अर्पो कर लेंगे अर्पों करने के बाद फिर हम करेंगी आई मेकप ये देखिर ऑफ़ोबी फिल हो गई है मौत फटा फट कर लिए है कुछ भी नहीं इसमें आप चाहें तो बहुत डार्क भी कर सकते है यह पर मैंने कसि ब्राऊन प्रेंसिल ली और उसी से फिल की है उसमें कॉम भी रहती है उसी कॉम की हेल्प से मैंने उसको थोड़ा थोड़ा सेट कर दिया है बस के हो गया है कुछ भी जंजप नहीं है मेकप पस आप करेंगे एक बार शुरू करेंगे तो फटा-फट हो जाएगा इसके बाद मैंने क्या किया है अभी तो यह वाल और उसी को मैंने आई क्रीस पर रखके कॉर्णर तक फैला दिया और अच्छे से कर दिया है ब्लैंड यलो कलर लेके पूरे पर फैलाया है दो तीन बार लिया है मैंने क्योंकि मुझे चाहिए तक ग्रीन कलर कैसे बनेगा बही ग्रीन कलर के लिए मैंने लगाया है यहाँ प उच्छो मात की आखे हो गई है मेरी हरी हर्याली वाली एक दम से यह देखो बन गई न तो अगर आपके पास भी ग्रीन कलर खतम हो गया है यह आपके पैलेट में है ही नहीं तो यह वाला जुगाड़ा पक्का ट्राई करिएगा एक तुम यार सटीक बैट रहे लेगा तो यह आप बढ़िया से देखिए तो रिडी हो गई है आपकी आई मेक लगभग कम्प्लीट है और जो एक्स्ट्रा गिरा था ना क्योंकि वह जो येलो गलर था वह मैट था तो काफी गिरिया था तो उसको जाड़ दिया मैंने इसके बाद मैंने काजल पैंसिल लिए अपनी लग मेका है प्रोड़क्ट हमेशा अच्छे वाले ही यूज़ करें ताकि हमारी स्किन को कोई नुकसान ना हो मेक अप से और मेक अप करने के बाद थोड़ा सा में हैवी हो जाता है ना बहुत काफी हैवी लगने लगता है मैंने बहुत जादा नहीं लगाया इसको यह लग गया है इसके बार अब लगाए है फॉल साइव इस में बने ग्लू लगाए रखिए एक देब धी दो मिनट के लिए रखा उसके बाद वो सैट हूज़ाता है फिर आप आराम से चिपक ज्याता है कोई जंजट नहीं है कोई डिकत भी नहीं होती लग जाता है उसके बाद लगा कॉंटोरिंग मैंने बहुत ज्यादा नहीं की है यह देखिए मास इसी तरह इसको लेके और अपने गालों में कान से लेके इधर तकलियाना है थोड़ा सा चिन के नीचे कर दिया और थोड़ा सा फोरेट पे भी रगा दिया मैंने और अच्छे से ब्लैंड जरूर करें यह क्य तो जितना आप से हो सके आप उतना लगाए जरूरी नहीं कि आमने बहुत ज्यादा इस चैड़ा दे हैं यह पता चले कुछ और ही हो जाए फेस पे तो उतना भी नहीं उतना करें जितना अच्छे से हो जाए आप से और मेकप भी ठीक ठीक लगें तो मैंने भी कुछ वैसे नहीं किया है और नोस पे थोड़ी सी कॉंटोरिंग कर लिए बहुत ज्यादा नहीं किया है इतना किया है कि मेरे से ठीक से हो जाए यार नहीं तो पता चले मैं कुछ और ही कर दो क्योंकि फिर मड़बर हो सकती है इसलिए यह थोड़ी सी शेप में आ गई है और इसके बाद मैंने कर लिया है ब्लश उसी पैलेट से लेके आईशेडो के बाले पैलेट में ब्लश है तो उसी से लिया मैंने और फट आफट कर दिया है ब्लश यह देखिए और इसके बाद मैंने जो अपने नेक पे नहीं लगाया था ना फांडेशन और नोस कॉंटोर की थी तो उस प लग जाते हैं सच में एकदम लाइट वाले लग गया है कि फेस हो गया एकदम हजार वाट का मेरा लग रहा है ना मुझे पूछ ऐसी फीलिंग आ रही है यह देखिए सच में यार हाइलाइटिंग लगते ही लगता है कि बस इसमें जान तो आ जाती है आप लोग भी करें कभी कभी करना है तो कुछ अच्छा ही कि ट्राइए करिए और जब भी मैं वीडियो बनाती हूं पता नहीं क्या है मेरे घर में बैल जरूर बसती है और अभी बजगी गंटी तो आप लोग उस पर जादा ध्यान मत दीजिएगा जाने दो कोई नहीं है दूद वाले भ लिप्स्टिक भी मैं क्या करती हूं मेरे पास अगर प्रॉपर कलर नहीं है जो शेट मुझे लगाना वो नहीं होता है न तो मैं इसे करती हूं दो दो मिला लेती हूं जो मुझे चाहिए कभी दो एक तीन ऐसे से मिला के मैं बना डालती हूं और वह मैंने लग बग अपने वीडियो में ट्राइ करती रहती हूं इसमें भी कुछ वैसा ही का डाला है कि बन गया इतना सा ही तो करना है इसके बाद हम लग कर लेंगे अपने पूरे मेकप को फिक्स तीज का मेकप हो चुका है मेरा यहां पर कंप्लीट और आप मेरा लुक देख सकते हैं फाइनल लुक आपको कैसा लग रहा है तो आप लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा कि मैं कैसी लग रही हूं और अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को करिए लाइक और शेयर करिए तो थैंक्स पार वाचि थैंक्यू